आज Masala Kitchen में बन रही है 7 फ्लेवर में कुल्फी। गर्मियों का सीजन है, ऐसे में हमें लगता है कि हमेशा फ्रिज में kulfi icecream तो बनी रहनी चाहिए। आज की जो कुल्फी है बहुत ही अमेजिंग है, ना तो इसमें कोई कलर है ना कोई एसेंस है। जो आपको फ्रूट्स मिले, जो आप ड्राई फ्रूट से बनाना चाहें वही कुल्फी आपके घर में बनेगी। और ये कुल्फी खास है महाराष्ट्र और गुजरात की खास कुल्फी, जो एक छोटे-छोटे स्टॉल पर मिलती है, टेस्टी बहुत ज़्यादा होती है। उसे हम घर में कैसे बनाएंगे बहुत ही आसान तरीके से, चलिए देख लेते हैं। गर्मियों में इतनी सारी कुल्फी देखकर मुंह में आ गया है ना पानी। रेसिपी के साथ साथ एक और भी एक्साइटिंग चीज बताती हूँ कि क्यों है आज का वीडियो इतना खास, जहां आपको मिल सकता है One Plus Smart TV जीतने का मौका और साथ में 3 लाख तक की स्कॉलरशिप भी। तो बने रहिए पूरे वीडियो के साथ। आप सबको आसान खाना सिखाना मेरा मिशन है। मुझे सपोर्ट करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वो भी फ्री में। इसे बनाने के लिए मुझे चाहिए क्या, पहले वो देख लेते हैं। मुझे चाहिए नॉर्मल दूध, जो भी अपने घर में आता है, गाय का या बफेलो मिल्क आता है, जो भी दूध आता है। मेरे पास आज फुल क्रीम दूध है, थैली वाला, वही मैं ले लेती हूँ। 2 लीटर मैंने दूध लिया है क्योंकि 7 कुल्फी बनने जा रही हैं। उन सारे दूध को मैंने एक कढ़ाई में थोड़ा सा पानी डालकर गैस पर चढ़ा दिया है, क्योंकि कढ़ाई में अगर थोड़ा सा पानी डाल देते हैं ना तो वो नीचे लगता नहीं है। बस दूध को पहले उबाल लेते हैं। आज की कुल्फी बच्चों की बेहद प्रिय कुल्फी है। और हाँ, इस समय रमजान का भी टाइम चल रहा है, गर्मियों का मौसम है, तो कुल्फी बनाना तो बनता है। तो इसे आप जरूर बनाइए और एंजॉय कीजिए। दूध यहाँ पर उबल चुका है। यहाँ पर मैं 2 कटोरे में एक एक कटोरी दूध निकाल लेती हूँ। ये मैं बाद में बताती हूँ कि इसे मैं क्या करने वाली हूँ। थोड़ा ठंडा होने देते हैं और बाकी जो दूध रखा है कढ़ाई में वो उबलने दीजिए। अब मैं ये दिखाती हूँ कि वो 7 फ्लेवर कौन से हैं, कौन से मैं बना रही हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पर मैंने लिया केसर, उसमें थोड़ा सा गर्म दूध डाल दिया। ये केसर अपना कलर छोड़ देगी। अब यहाँ पर जो और चीजें हैं वो बता देती हूँ। अभी मार्केट में काफी अच्छा आम आने लगा है, चीकू आने लगा है, स्ट्रॉबेरी है, तो ये सारी चीजें हम डालेंगे ही। और यहाँ पर काजू डाल सकते हैं, बादाम डाल सकते हैं, पिस्ता डाल सकते हैं, केसर पिस्ते की icecream बना सकते हैं, बहुत सारी। और आप भी अपनी मनपसंद इसकी और कुल्फी अलग-अलग फ्लेवर में बना सकते हो। यहाँ पर मैंने chocolate kulfi भी बनाई है, उसके लिए मैंने कुछ यहाँ पे चॉकलेट यूज किए हैं। आप यहाँ पर कोको पाउडर या चॉकलेट सॉस भी यूज कर सकते हैं। अब दूध अच्छे से उबल रहा है। जो 2 कप मैंने दूध निकाल के रखा है उसमें मुझे करना क्या है, यहाँ देखिए 1 कप में मैं 4 टेबलस्पून भर के मिल्क पाउडर डाल रही हूँ। ये Cut Gola Kulfi के नाम से बहुत फेमस है और ख़ास तौर से छोटे-छोटे लारियों में ये बहुत मिलता है और सारे फ्लेवर में मिलता है, बहुत ही टेस्टी होता है। मतलब जो इतनी बड़ी-बड़ी कंपनियों की kulfi icecream होती है ना, वो सब इसके सामने फेल होती हैं। अब ये मिल्क पाउडर डालने के बाद मैं इसे अच्छे से मिक्स कर रही हूँ।
ये मिल्क पाउडर वाला दूध इस कुल्फी के अंदर मैं डाल रही हूँ। जो दूसरी कटोरी दूध की है उसमें मैं क्या डाल रही हूँ, दो टेबल स्पून भर के मैं कॉर्न स्टार्च, कॉर्न फ्लोर डाल रही हूँ। ये इसलिए डाल रही हूँ कि इसी से ही ये कुल्फी काफ़ी अच्छे से गाढ़ी हो जाती है। अगर आप ये कॉर्न स्टार्च नहीं डालना चाहे या कभी आपका मन है कि व्रत में खानी है तो हमें ये कॉर्न स्टार्च नहीं चाहिए, तो कोई बात नहीं। आप क्या करेंगे, मिल्क पाउडर की क्वांटिटी चार चम्मच के बदले आठ चम्मच कर दीजिए, तो बहुत ही बढ़िया ये बन जाएगी। और हाँ, ये भी कर सकते हैं कि कॉर्नफ्लोर ना डालें तो यहाँ पे कस्टर्ड पाउडर भी डाल सकते हैं, बस फर्क ये होगा कि उसमें थोड़ा सा कलर आ जाएगा। कॉर्न स्टार्च डालने से पहले हम इस दूध के अंदर डाल रहे हैं चीनी। एक कप भर के मैंने चीनी डाल दी है क्योंकि ये मीठी भी बहुत अच्छी लगती है और वैसे थोड़े-थोड़े हम इसमें फ्रूट्स भी जो डालने वाले हैं ना, उसका भी फ्लेवर बहुत ही अच्छे से आने वाला है। तो अब ये सारा उबलने लगा है। अब इसमें हम डालेंगे कॉर्नफ्लावर वाला दूध। उसे आप मिक्स करते हुए डालिए और उसके बाद आप कंटिन्यूअसली चलाते रहिए। कॉर्न स्टार्च डालने के बाद नीचे लगने का डर रहता है, इसलिए आप कंटिन्यूअसली थोड़ी देर चलाते रहिए। धीरे धीरे पूरा ये दूध गाढ़ा हो रहा है। साइड में जो मलाई जमती जा रही है उसे हमें स्क्रैप करते जाना है और दूध के अंदर ही डालते जाना है, जिससे वो और बढ़िया वो गाढ़ा होता जाए।
जब तक दूध हमारा गाढ़ा हो रहा है तब तक मैं आपको ये बताती हूँ कि वो एक्साइटिंग चीज है क्या। तो वो है एक क्लास। जी हाँ, Yellow class. Yellow class India का बिगेस्ट लाइव प्लेटफॉर्म है जो बच्चों को बहुत सारी हॉबीज सिखाता है, वो भी घर बैठ के। और सबसे बड़ा जो मेन पॉइंट है, फ्री क्लास है। फ्री क्लास है, बच्चे हमारे सामने घर में बैठकर इन क्लास को ज्वाइन कर सकते हैं और ढेरों इनाम जीत सकते हैं। करीब 20 लाख बच्चों ने इसे देखा है, डेली 10 लाख बच्चे इसका लाभ उठा रहे हैं ज्वाइन करके। बच्चों को यहाँ पर पढ़ाई के साथ-साथ बहुत सारी एक्टिविटी करने का मौका मिलता है, जैसे Dancing, सिंगिंग, cooking, योगा और भी बहुत सारी एक्टिविटीज।
और सबसे बड़ी बात, इस क्लास में बच्चे जिनसे सीखते हैं वह मेंटर्स अपनी अपनी फील्ड के एक्सपर्ट्स हैं, जैसे शान, रिपु हांडा, सलमान यूसुफ खान और बाकी सब।
हाल ही में बच्चों ने एग्जाम्स दिए हैं, नए सेशन स्टार्ट तो हुआ है, लेकिन ये भी थोड़ी बहुत एक्टिविटीज हमें बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। Yellow Class में बच्चे अपने टैलेंट को अपस्किल कर सकते हैं। और तो और इतनी सारी चीज़ें बच्चे सीखें अपने मनपसंद की, लेकिन फ्री में, कोई कॉस्ट नहीं लगनी है, कहीं जाना नहीं है। ये सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है। डाउनलोड करें इसकी ऐप को, लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी।
आप देख रहे हैं ये काफ़ी गाढ़ा हो गया है। ये जो मैं चम्मच इसके अंदर डाल रही हूँ उस पर एक लेयर सी आ रही है, बस इससे ज़्यादा हमें गाढ़ा नहीं करना। गैस को हम बंद कर देते हैं और इस दूध को हम अच्छे से ठंडा कर देते हैं, क्योंकि जब हम इसमें फ्रूट्स वगैरह यूज़ करेंगे ना तो प्रॉब्लम आ सकती है। हमें गर्म दूध को यूज़ नहीं करना है।
तो यहाँ देखिए दूध ठंडा हो चुका है, उस कुल्फी को हम पहले बना लेते हैं, फिर मैं ये भी बताऊंगी कि आपके बच्चे इस कॉन्टेस्ट के लिए एलिजिबल कैसे होंगे।
अब हम इस दूध से बनाएंगे फ्लेवरफुल कुल्फी।
तो सबसे पहले आप कर लीजिए डिवाइड, थोड़ा-थोड़ा दूध डालते जाइए और अपने मनपसंद फ्रूट डालते जाइए। इसमें कोई आपको टेंशन नहीं है कि कितना दूध और कितना फ्रूट, आप अपनी पसंद का अपने आप कर लीजिए। मैंने यहाँ पर दूध डाला और इसमें मनपसंद इसमें आम डाल दिया, जो भी आपको मिले आम, और इसे ग्राइंड कर लिया। ग्राइंड करने के बाद मैंने यहाँ पर डिस्पोजेबल ग्लासों में जमने के लिए रख दिया है और आइस ना आए तो मैंने इस ग्लास को अच्छे से बंद कर दिया है सिल्वर फॉइल से। इसी तरीके से अब मैं दूसरा दूध ले रही हूँ और इसमें मैं डाल रही हूँ स्ट्रॉबेरी। अभी स्ट्रॉबेरी हो सकता है ना भी मिले तो आप इसके बदले और भी फ्रूट यूज कर सकते हैं। लीजिए ये भी तैयार हो गई, इसे भी हम सिल्वर फॉइल से कवर कर लेते हैं। अब चलते हैं chikoo kulfi बनाने के लिए। chikoo kulfi बहुत लोगों की बहुत ही ज़्यादा फेवरेट कुल्फी होती है। अभी मैंने चीकू को थोड़ा अलग से पेस्ट बना लिया, जैसे दूध में वो अच्छे से मिक्स हो सके। इस कुल्फी में एक और भी फ्लेवर होता है जो कैरेमल चीनी करके डाला जाता है, उसको मैंने लास्ट सीजन में आपको रेसिपी दी है, आपको पसंद भी बहुत आई है और बहुत लोगों ने बनाई भी है, एंजॉय भी की है। उसकी लिंक मैं नीचे डाल दूंगी, आप उसे भी बनाकर एंजॉय कर सकते हैं। लेकिन बहुत सारे कमेंट सबके यही थे कि ये तो बहुत सारे फ्लेवर में बनती है, आपने वो क्यों नहीं बताया। तो आज आपकी वो शिकायत मैंने दूर कर दी, आज बहुत सारे फ्लेवर मैं आपके लिए लाई हूँ। तो चीकू की कुल्फी बनकर तैयार हो गई, इसे भी हम ग्लास में डालकर जमा देते हैं। अब बारी आती है pista kulfi बनाने के लिए। तो उसे मैंने क्या किया था, पिस्ते थोड़े से ले लिए थे, दो चम्मच करीब, उसे रात को भिगा दिया था, उसका छिलका हटा दिया है। थोड़े से दूध में मैंने पिस्ता डाल दिया। वैसे कलर बिल्कुल आप अवॉइड कर सकते हो, पर मैंने दो तीन बूंद ग्रीन कलर डाल दिया है। तो अब मैंने डाल दिया है, उसके बाद इसे ग्राइंड करके उसे भी मैंने ग्लास में जमा दिया है। अब यहाँ पर मैं ले रही हूँ और एक क्या चीज़, दूध लिया है। ये यहाँ पर लिए मैंने कुछ बादाम, इन्हें भी मैंने भिगा दिया था। इन बादाम को मैंने छील लिया है और दूध के अंदर डाल दिया, और वो जो केसर आपके सामने भिगा के रखी थी ना, वो भी इसके अंदर डाल दिया है। दोनों को ही ग्राइंड कर लेते हैं और इस पेस्ट को भी जमा देते हैं। तो ये हो गई kesar badam kulfi. अब लेते हैं थोड़ा और दूध और इसमें डालेंगे हम भीगे हुए काजू। आप इसी की तरह डेट्स वाली कुल्फी भी बना सकते हो। काजू वाली कुल्फी वाइट जरूर लगती है, लेकिन टेस्टी बहुत ज़्यादा लगती है। इसमें मैंने कोई कंडेंस मिल्क नहीं डाला है, कोई क्रीम नहीं डाली है, कोई मावा नहीं डाला है, बस मिल्क पाउडर ही यूज़ किया है। आप चाहें तो उसे भी कम ज़्यादा अपने हिसाब से कर सकते हैं। इसी तरीके से यहाँ पर मेरे पास आज दूध खत्म हो गया, पूरा दूध कंप्लीट हो गया, नहीं तो मैं गुलकंद वाली कुल्फी भी बनाना चाहती थी। कोई बात नहीं, वो आप बना लीजिएगा। अब चलते हैं चॉकलेट वाली कुल्फी बनाने के लिए। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा दूध ले लिया है, थोड़े मेरे पास चॉकलेट रखे थे वो डाल दिए नट्स वाले, और मैंने क्या किया यहाँ पर थोड़ा कोको पाउडर ऐड कर दिया है। इसको भी ग्राइंड करके हम ग्लास में निकाल लेते हैं। सारी कुल्फी को तो मैंने बना लिया है, लेकिन वेट तो आपको करना पड़ेगा क्योंकि इसे ओवरनाइट हमें जमानी जो है।
इसे जब हम कल काटेंगे ना गोल गोल राउंड, तभी बहुत ही अमेजिंग लगेगी, खाने का मन कर जाता है इसे काटते ही। जब तक कुल्फी जम जाए तब तक मैं कुछ बताती हूँ आपको Yellow Class के बारे में।
तो इस बार April के महीने में जो बच्चे कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करेंगे और अगर विनर हो गए तो वन प्लस का एच डी स्मार्ट टीवी मिलेगा। जी हाँ, जरूर मिलेगा, शायद आप ही उसके विनर हो। और Yellow Class की तरफ से गुडीज, बोट स्मार्ट वॉचेस और स्कॉलरशिप 3 लाख रुपए तक की और भी बहुत कुछ एक्साइटिंग आपके लिए प्राइजेस रखे गए हैं। तो जल्दी से ज्वाइन कीजिए और बताइए आपको ये कैसा लगा। तो अब आपके बच्चे इस कॉन्टेस्ट को कैसे जीत सकेंगे, तो इसके लिए पहले थोड़ा आइसक्रीम को देख लेते हैं।
लीजिए, कुल्फीज बन गई हैं नेक्स्ट डे। अब मैं आपको दिखाती हूँ इस प्लास्टिक के ग्लासों में मैं क्यों यूज़ कर रही थी, क्योंकि इसे काटना बहुत ही आसान है। देखिए कट रहा है ना बहुत ही आसानी से। अब इसे कट कीजिए और राउंड राउंड इसके गोले काट लीजिए, क्योंकि इस कुल्फी का नाम है Cut Gola Kulfi. तो जब तक इसके गोले ना हो ना तो मज़ा ही नहीं आता। ये देखिए कितनी बढ़िया से ये कट रही है, जमी हुई बहुत बढ़िया है और बहुत ही बढ़िया तब भी कट रही है क्योंकि ये सॉफ्ट बहुत है अंदर से। ये देखिए, आपको इन सारे फ्लेवर्स में सबसे ज़्यादा कुल्फी कौन से फ्लेवर की अच्छी लगती है। ये मैं बारी-बारी से सारी कुल्फी निकाल रही हूँ। पहले मैंने मैंगो निकाली, अभी मैंने काजू वाली निकाली है। लीजिए, चॉकलेट वाली भी कुल्फी तैयार हो गई, उसे भी निकाल लेते हैं। ये है pista kulfi. थोड़ा सा कलर डाला था ना, वरना कलर नहीं डालती ना तो इसका पिस्ते का ग्रीन कलर दिखता ही नहीं। ये है स्ट्रॉबेरी कुल्फी। सारी कुल्फी एक से बढ़कर एक है, सारी बहुत पसंद आने वाली हैं। ये है चीकू वाली कुल्फी। चीकू वाली कुल्फी सभी को बहुत पसंद आती है क्योंकि ये बहुत कम टाइम के लिए आता है चीकू। ये है केसर बादाम वाली कुल्फी। इसे आप इस तरीके से प्लेट में भी सर्व कर सकते हैं। वही ठेले वाली दुकान की याद आ जाएगी इन कुल्फियों को देखकर।
तो अब आपको यही लग रहा होगा कि इस कॉन्टेस्ट के लिए बच्चे एलिजिबल होंगे कैसे। तो आपको कुछ नहीं करना, बहुत ही सिंपल है। इसके लिए जो ऐप दे रही हूँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उसे डाउनलोड कीजिए। बच्चों ने जैसे ही इस क्लास को ज्वाइन किया, वीडियो देखना शुरू किए, बस एलिजिबल हो गए। कितना ईजी है ना इसे ज्वाइन करना। तो बच्चों को कब इस येलो क्लास में ज्वाइन करवा रहे हैं, जल्दी से जल्दी इस मौके को जाने मत दीजिए। तो लास्ट मंथ भी बच्चों ने एप्पल आईपैड जीता है जो विनर थे। इस बार भी जो बच्चे विनर हैं वो वन प्लस टीवी जरूर जीतेंगे। हो सकता है वो विनर आप ही के बच्चे हों, तो इसे जल्दी से जल्दी ज्वाइन करवाइए, ये मौका खोने मत दीजिए।
वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। वीडियो पसंद आए लाइक जरूर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, अपने बच्चों को येलो क्लास में ज़रूर ज्वाइन करवाइए। और अगर आप इस चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब करने की कंजूसी बिल्कुल मत कीजिए।